जो हमारा घर गाहों के सबसे अंतेम छोर पर है तो तो है गाइस गॉट मॉर्निंग और वेल्कम बैक न्यू व्लॉग इस व्लॉग में कवर करने वाले हैर मैं अपने पुरे गाहों वाला जो घर है उसको कवर करूंगा तो इस चैन को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं कि तो एंटर करने से पहले यह हमारा मेंगेट यहां से मेंटर करते हैं कि यह है पूरा ना कुवाम जो आदा ढग दिया गया है कि यह हमारे घर का बहर का द्रेश्ट आलू लग रहे है इसले आलू रखा हुआ है एक बहर एक रूम है और यह बैटने के लिए बनाया गया है मतलब बाहर से कोई भी आएंगे गेश्ट होगे रहा है गेश्ट के लिए नहीं मतलब कुछ भी नॉर्मल लेप यहां बैटने के लिए बाहर कुछ ना जारा देखने के लिए और यह मेरा रूम यह बाहर वाला रूम है गाईज अब जलते हैं अंदर अगर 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 बरसाथ के करण हरा हो गया है यह रहा रूम पूराने जमाने टाइप में लग रहा है बहुत पुराना घर है गाईज तो यहां सटाटूता है इसमें दो कमरे हैं यह दादा जी का कमरा यह हमारा श्टोर रूम वह एक कमरा यह हमारा किचन अब इतर दिखाता है सेम उस साट जीस्ता करूं में इस तरह भी उसे टाप करूं में गाईज उसमें दो कमरा यह यह कमरा है यह स्टोर रूम है और यह हमारा सेड़ी जलते हैं उपर तो यह हमारा च्छत यह है यह यह भी कमरा ही है यह कमरा और इधर एक उधर कम रहा है और यह पुजा रूम है कि अधर जो भी बन रहा है इधर कुछ और बन रहा है वो भी दिखा देते हैं यह च्छत है यह नया वाला कंस्ट्रक्शन चाल रहा है जबी यह यह कीचेन ना यह बातरूम है सारे यह रहा कीचेन तो यह कीचेन नहीं चल रही है यह एक कमरा और यह दूसरा कमरा और यह हमारा घर का च्छात है अधर एक और रूम बचा हुए गईज यह च्छात वाला एक और कमरा बचा हुए यह वाला कमरा और यहां से जो हमारा घर गाओं के सबसे अंतीम छोर पर है तो यहां के बाद से सीर्फ और सिर्फ खेत नजर आता है अब तो पूरा हरा नजर आ रहा है कि पुरा धान का सीजने तो धान लगा हुए गई इस पूरा नजर आ रहा है भी तो आपको यूड़ी पसंद आगा गाईज और इस चानल को अब तो आपने सब्स्राइब नहीं किया तो सब्स्राइब कर लो सपोर्ट करो गाईज और इस व्लोग को करते हैं एंड मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक लिए शी यू आप गुड दे